नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel perfect math club में। साथियों, इससे पहले मैंने आप लोगों को भाजकों की संख्या निकालने के तरीके बतला दिए हैं और आज जो होने वाला है भाजकों का योगफल से संबंधित आज का क्लास होने वाला है। तो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को और सीखते हैं भाजकों का योगफल कैसे निकाला जाता है। साथियों, जिस प्रकार इससे पहले वाले क्लास में मैंने सभी को समझाने के लिए सबसे पहले उसका छोटा उदाहरण लेते थे, फिर समझते थे, उसी प्रकार इसमें भी सबसे पहले कोई भी छोटा उदाहरण लेते हैं और उसके बाद समझते हैं उसे। तो जिस प्रकार हर एक क्लास में मैंने लिया था बारह का उदाहरण, तो इसमें भी बारह का लेते हैं। क्वेश्चन आपके पास आ गया, बारह के सभी भाजकों का योगफल ज्ञात करें। योगफल ज्ञात करें। सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं। कॉन्सेप्ट से क्या होता है। बारह के सबसे पहले BHAJAK, BHAJAK कौन कौन होंगे? BHAJAK देखिए, एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छह से कटेगा, बारह से कटेगा, यानी एक दो तीन चार पाँच छह, छह गो है इसके भाजकों की संख्या। अब क्या बोल रहा है, भाजकों का योगफल ज्ञात करने के लिए। भाजकों की संख्या तो मैंने पिछली क्लास में किया था और आज जो होने वाला है वह भाजकों का योगफल से। तो BHAJAK का योगफल जो भी है BHAJAK, इसका योग देखते हैं कितना आता है, एक दो तीन चार छः प्लस बारह। ध्यान दीजिए, एक दो तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस छः सोलह, सोलह दो अठारह, अठारह दस अट्ठाईस, यानी इसके भाजकों का योगफल जो आया वह आया अट्ठाईस। अब इसको ट्रिक से समझते हैं, ट्रिक से कैसे होता है। ट्रिक सबसे पहले यहाँ पे लिख सकते हैं आप लोग क्या क्या होता है। सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड तोड़ा जाता है। उसके बाद उसके पावर में एक एक जोड़ा जाता है। उसके बाद चलते हैं, ट्रिक से देखते हैं। ट्रिक ट्रिक के लिए मैंने सबसे पहले लिख दिया है यहाँ पे जो कैसे क्या क्या करना है। तो ट्रिक से चलते हैं। सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड तोड़ा जाता है, जो भी दिया गया हो, जैसे बारह दिया गया है तो बारह बारह का सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड तोड़िए। दो छह बारह, दो तिया छह, ठीक है। अब नहीं लगेगा। इसका जो अभाज्य गुणनखंड आया क्या आया, दो के पावर दो गुना थ्री के पावर वन, ठीक है। गुणनखंड तोड़ दिया। उसके बाद उसके पावर में एक एक जोड़ा जाता है, पावर में ध्यान दीजिए, दो है एक जोड़ दिए, फिर थ्री के पावर में एक है एक जोड़ दिए, ठीक है। पावर में एक एक जोड़ा जाता है और बेस में एक एक घटाया जाता है। बेस में एक घटा दिए, बेस में एक घटा दिए, घटाया जाता है और आपस में गुना किया जाता है, गुना कर दिए। अब देखिए गुना किया जाता है, घटाए गए बेस को बट्टे में लिख दिया जाता है। घटाया गया जो बेस है दो में से किया एक गुना तीन में से किया दो, जो चिन्ह यहाँ रहेगा वो भी यहाँ भी रहेगा। उसके बाद ध्यान दीजिए, ये नहीं कि यहाँ पे इसको इसको करना, अभी पहले इसके पावर में दो के पावर थ्री गुना थ्री के power two sorry minus one minus one बटे दो एकम दो, दो के पावर थ्री यानी आठ माइनस वन गुना तीन तिया नौ माइनस वन बटे दो। ध्यान दीजिए, आठ में से गया सात, नौ में से गया कितना बचेगा आठ बटे दो, दो चौके आठ, इसीलिए योगफल कितना आया अट्ठाईस। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कॉन्सेप्ट से भी समझे थे तो अट्ठाईस आया था और ट्रिक से भी अट्ठाईस आया है, ठीक है। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन हो गया है, चार सौ बीस के सभी सभी भाजकों का योगफल ज्ञात करें। ट्रिक के हिसाब से सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड तोड़ा जाएगा। अभाज्य गुणनखंड तोड़ते हैं, दो दूनी चार, दो एकम दो जीरो, दो एक जीरो, दो पंचा दस, तीन तिया नौ, तीन पचा पंद्रह, पाँच सत्तर पैंतीस। ध्यान दीजिए, इसका अभाज्य गुणनखंड क्या है, दो के पावर दो गुना थ्री के पावर वन, फाइव के पावर वन गुना सेवन के पावर वन, ठीक है। ट्रिक के हिसाब से बोला जाता है, सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड तोड़ा जाता है, उसके बाद पावर में एक एक जोड़ा जाता है। टू के पावर टू है तो एक, ठीक है, थ्री के पावर एक प्लस एक, फाइव एक प्लस एक, सेवन एक प्लस एक, ठीक है। उसके बाद बेस में एक घटाया जाता है, एक घटा दिया, एक घटा दिए, एक घटा दिए, एक घटा दिए और आपस में गुना किया जाता है। गुना हो गया। उसके बाद जो बोला जाता है, बेस के घटाया गया एक को बट्टे में लिखा जाता है। दो में से क्या एक गुना तीन में से क्या दो गुना पाँच में से क्या चार गुना सात में से क्या कितना बचा? छह। अब ध्यान दीजिए, इसके बाद दो के पावर तीन माइनस एक गुना तीन के पावर दो माइनस एक गुना पाँच के पावर दो माइनस एक गुना सात के पावर दो माइनस एक बटे दो एकम दो दो चौके आठ आठ छके अड़तालीस। आठ माइनस वन गुना नौ माइनस वन गुना पच्चीस माइनस वन गुना उनचास माइनस वन बटे अड़तालीस। सात, आठ में से गया सात गुना आठ गुना चौबीस गुना अड़तालीस बटे अड़तालीस। ध्यान दीजिए, अड़तालीस अड़तालीस कट गया। अब यहाँ पे क्या आएगा? अड़तालीस अड़तालीस गया, आठ सतह छप्पन छप्पन गुना चौबीस। अगर आप करोगे तो चौबीस छक्का चौबीस, छप्पन, चौबीस। इसको इसको अगर गुना किया जाएगा तो तेरह सौ चौवालीस आएगा। ये आप क्या हो गया आंसर, यानी सभी भाजकों का योगफल 420 के सभी भाजकों का योगफल कितना है? तेरह सौ चौवालीस। अब अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है 750 के सभी भाजकों का योगफल ज्ञात करें। तो सबसे पहले जो नियम होता है, अभाज्य गुणनखंड तोड़ा जाएगा, तोड़ रहे हैं, दो तिया छः, दो सत्ता चौदह, दो पंचा दस, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह कटेगा तीन से, यानी तीन से कटेगा, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पचा पंद्रह, पाँच दो सात एक आठ नहीं कटेगा, यानी पाँच से कटेगा, पाँच दूनी दस, पच्चीस, पाँच पच्चीस, पाँच पच्चीस। इसका अभाज्य गुणनखंड क्या है आपके पास? दो गुना थ्री गुना फाइव पे पावर थ्री, ये इसका अभाज्य गुणनखंड। उसके बाद क्या बोला जाता है? नहीं कुछ तो एक है, एक है, पावर में एक जोड़ा जाता है, दो एक प्लस एक, तीन एक प्लस एक, पाँच थ्री प्लस एक, बेस में एक घटाया जाता है और आपस में गुना किया जाता है।
ठीक है? उसके बाद घटाया गया बटे में लिखा जाता दो में से गया एक, तीन में से गया दो, पाँच में से गया चार। उसके बाद करते हैं। दो के पावर दो माइनस एक, तीन के पावर दो माइनस एक, पाँच के पावर चार माइनस एक। आपस में गुना जो था, उसके बाद दो एकम दो दो चौके आठ। चलते हैं। दो दूनी चार, दो दूनी चार चार में से गया, कितना बचा? चलो, चार में से एक, तीन तीन नौ नौ में से एक, पाँच पावर चार है, ध्यान दीजिए। कहीं भी कर रहे हैं हम। पाँच पावर चार अगर कीजिएगा, पाँच पावर चार का मान छह सौ पच्चीस माइनस वन बटे आठ। चार में से गया तीन, नौ में से गया आठ, छह सौ पच्चीस में से गया छह सौ चौबीस बटे आठ। ध्यान दीजिए, आठ आठ गया, उसके बाद तीन चौके बारह, तीन दूनी छह छह एक सात, तीन छह का अठारह। अठारह सौ बहत्तर आया, सात सौ पचास का योगफल। आज के लिए अब बस इतना, मिलते हैं कल के वीडियो में।